छतरपुर में जिस प्रकार से जातिवाद चल रहा है, एस पी सचिन शर्मा, बी डी शर्मा सांसद हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं मध्य प्रदेश के, वो अरविंद पटेरिया बी जे पी के अध्यक्ष हैं और तमाम जितने भी जगह हैं छतरपुर में सब मनुवादी सिस्टम से भरी पड़ी हैं। हैं कि अभी तक सालिक राम गर्ग, जो धीरेन्द्र गर्ग, जो BAGESHWAARDHAM के माध्यम से जो हिंदू हिंदू की आड़ लेकर अपने भाई को गुंडा बनाने का जो तैयारी चल रही थी, आपको वो हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे थे और सालिक राम गर्ग को गुंडा बना रहे थे। इनका जो पूरा का पूरा चरित्र है वो सब सामने आ चुका है। यह आर एस एस बी जे पी के लिए काम करते हैं। ग्यारह फरवरी को गड़ा बागेश्वर छतरपुर में अहिरवार समाज के मंडप में जाकर DHEERENDRASHASTRI के भाई सालिक राम गर्ग ने जो आतंक उत्पात मचाया था, जिससे पूरा वहां का समाज दहशत में था, इसलिए आज BHIM ARMY, OBC महासभा एवं तमाम अन्य संगठन जो OBC एस टी एस सी समाज से ताल्लुक रखते हैं, वो आज गड़ा उस परिवार से मिलने गए थे जिसके साथ प्रताड़ना की गई थी, मारपीट की गई, बंदूक ले जाके जो उत्पात मचाया था। तो सभी OBC महासभा के साथियों ने, BHIM ARMY के साथियों ने और अन्य सभी लोगों ने मिलकर ये डिसाइड किया है कि हम चार मार्च को छतरपुर की धरती पर संयुक्त रूप से OBC महासभा, BHIM ARMY, जयस एवं अन्य जो संगठन जो सपोर्ट करना चाहते हैं इस मूवमेंट को, सभी मिलकर एक महा आंदोलन करेंगे। क्योंकि छतरपुर में जिस प्रकार से जातिवाद चल रहा है, एस पी सचिन शर्मा, बी डी शर्मा सांसद हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं मध्य प्रदेश के, वो अरविंद पटेरिया बी जे पी के अध्यक्ष हैं और तमाम जितने भी जगह हैं छतरपुर में सब मनुवादी सिस्टम से भरी पड़ी हैं। ये लोग जब भी OBC एस टी एस सी के साथ कुछ होता है तो लेट लपीत करते हैं और जैसे ही अगर कोई OBC एस टी एस सी का कुछ गलत करता है तो फौरन कार्रवाई करते हैं। इसके कई साक्ष्य हमारे पास हैं, जैसे कि कोई भी गलत करे, गलत तो होना ही नहीं चाहिए, पर अगर गलती की है, जैसे कि मान लो रविदास जयंती पर एक कुर्मी समाज के व्यक्ति ने एक बंदूक लहराने का काम किया था, तो शिकायत जब की गई तो तरपर तत्परता से कार्रवाई की गई थी। लेकिन विचार करिए कि सचिन शर्मा जो जातिवादी खेल खेल रहे हैं कि अभी तक सालिक राम गर्ग, जो धीरेन्द्र गर्ग, जो BAGESHWAARDHAM के माध्यम से जो हिंदू हिंदू की आड़ लेकर अपने भाई को गुंडा बनाने का जो तैयारी चल रही थी, आपको वो हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे थे और सालिक राम गर्ग को गुंडा बना रहे थे उस हिंदू हिंदू राष्ट्र की आड़ में लेकर। क्योंकि अरे मैं कहना चाहता हूं इस माध्यम से कि आखिर ये सब एक कैसे होगा? ये सब इसलिए हुआ क्योंकि ये सब मिले हुए हैं, आर एस एस, बी जे पी, कांग्रेस और सारे मनुवादी लोग मिलकर ये खेल इसलिए खेल रहे थे क्योंकि मध्य प्रदेश में OBC महासभा, जैस BHIM ARMY, तमाम संगठन OBC एस टी एस सी के जातिगत जनगणना, OBC आरक्षण के मुद्दे को लेकर लगातार आंदोलन कर रहे थे। और इस डर से आर एस एस ने एक पाखंडी को आपके सामने भेजा और इसकी तमाम प्रकार की जो झूठ की विद्याएं हैं जो दिखाने का प्रयास किया। मैं ऐसी कई कहानियां आपको बता दूं इनकी जो इन्होंने किया। ऐसे कई can, breast cancer था, हमारे क्षेत्र की एक महिला थी, हम लोग इलाज करा रहे थे, जब सही होने लगी महिला तो किसी ने बोल दिया कि बागेश्वर चले जाओ। बागेश्वर गए तो वहां पे उनने बोल दिया वो ठीक हो जाओगे। एक डेढ़ महीने के अंदर वो पीड़ा उनको दोबारा से बढ़ने लगी और मृत्यु हो गई। आप देख रहे होंगे BAGESHWAARDHAM से दस साल की बच्ची की डेथ हो गई, कई लोग गायल गायब हो गए, कई बेटियां मरी मिल रही हैं, कईयों की जमीनें छुड़ा ली गई, वहां पर खुद के भाई को वहां का जो पार्किंग का ठेका दिया गया और तमाम जितनी भी चीजें, मैं कितनी बातें बताऊं आपको जो असंवैधानिक रूप से ये करने कर रहे हैं, जैसे कि भाव खिलाना, बाल खोल देना महिलाओं को और तमाम प्रकार की जो चीजें हैं। क्योंकि संविधान देखिए मूल भावना इसकी थी वैज्ञानिक दृष्टिकोण से हमें आगे बढ़ना, पर ये इस युग में ले जाना चाहते हैं कि जहां सिर्फ और सिर्फ मनुवादी ब्राह्मणवादी सोच आगे बढ़े। आप सोचिए कितना ब्राह्मणवाद है कि सालिक राम गर्ग को अभी तक अरेस्ट नहीं किया गया क्योंकि गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा है मध्य प्रदेश में बी जे पी से, आर एस एस के जो ये लोग हैं। आप इनकी सोच देखिए, अगर इसी में अगर कोई अहरवार होता, कोई प्रजापति, लोधी, यादव, कोई भी मतलब OBC वर्ग, एस टी वर्ग की अगर समाज के लोग होते तो मैं जानता हूं, आप सब जानते हैं कि कभी ये पता नहीं जमीन में से निकाल के ले आते। और मैं कहना चाहता हूं एक बात और, जो ये सबका भविष्य बताते हैं, तमाम प्रकार की जो पाखंड और ये तमाम प्रकार का जो झूठ फैलाने का काम कर रहे हैं, सबका भविष्य बताते हैं। अपने भाई का भविष्य नहीं बता पाए और अपने भाई को अभी तक बता भी नहीं रहे कि कहां छुपा हुआ है। अरे जब सबका बता रहे हो तुम, मीडिया वालों को पता नहीं क्या ठटरी बांध देते हो आप, और मीडिया, गोदी मीडिया का तो क्या कहना, क्योंकि वो तो सब मिले हुए हैं, तैयारी करते हैं, उसी के लिए काम कर रहे हैं। दो कौड़ी की पत्रकारिता है, शर्म आना चाहिए। इसीलिए हमारा देश का कम से कम एक सौ चौंतीस नंबर पे बता रहे हैं कि हमारे यहाँ की मीडिया का नाम है, इसमें आता है सूचकांक में, क्योंकि यहाँ का चौथा स्तंभ मीडिया मर चुका है, उसको खरीद लिया है अमित शाह मोदी ने, आर एस एस ने। इसीलिए ये घटना ऐसी बढ़ रही है। आप सोचिए कि ये नॉर्मल केस नहीं है, अभी तक गिरफ्तारी नहीं हुई, और धर्म की आड़ लेकर, क्योंकि हमारा समाज जागा नहीं है, वो संविधान नहीं पढ़ता है, वो महापुरुषों को नहीं पढ़ता है, उसको अपना खुद का वजूद क्या है, अपना खुद का इतिहास क्या है, वो पता ना होने के कारण ये जो धीरेन्द्र गर्ग जो हैं वो हिंदू हिंदू की आड़ लेके, आज देखिए आप किसी की शादी में जाके एक लड़का बारात लेके आया है, बेटी की बारात होनी है, आप किसी के घर में बंदूक लेके चले जाओ और तमाम प्रकार का उत्पात मचाओ, ये कैसे हुआ? ये इसलिए हुआ क्योंकि धीरेन्द्र गर्ग उनके भाई थे, और नहीं तो कोई नहीं कर पाता, क्योंकि ये गुंडाई जो शुरू कर रहे हैं, और गुंडाई आप देखना ही धीरेन्द्र गर्ग की आप भाषा समझो ना, गुंडा टाइप की बात करता है, मसल दो, सनातनी जाग जाओ, अरे क्या है यार वो, ये तो आतंकवादी टाइप की भाषा है। एक शालीनता होना चाहिए। आप किसी भी धर्म के गुरु हैं तो आप शालीनता से काम करें ना, अगर करना भी है, और हमें पसंद नहीं आएगा तो हम तो विरोध करेंगे। तो ये जो एक इनका जो पूरा का पूरा चरित्र है वो सब सामने आ चुका है। यह आर एस एस बी जे पी के लिए काम करते हैं, ये ब्राह्मणवादी सोच के लिए काम करते हैं, ये जातिवाद का काम करते हैं। इसलिए मैं तमाम सभी साथियों से अपील करता हूं कि चार तारीख छतरपुर आप सभी कूच करें, पूरे देश के लोग, क्योंकि ये छोटा केस नहीं है। इस व्यक्ति ने झूठ पाखंड और हिंदू हिंदू करके उसकी आड़ लेकर यहां तक पहुंच गया कि आप देखिए आपके घरों में घुस के ये बंदूक और नशा करके उत्पात मचा रहा है। ऐसे ही ये हिंदू राष्ट्र बना के पूरे देश के अंदर S T S C O B C के घरों में जाके उत्पात मचाने का काम करेंगे, क्योंकि उसमें आपको कोई अधिकार नहीं होगा। ये संविधान की मूल भावनाओं को खत्म करना चाहते हैं, ये वैज्ञानिक सोच जो डेवलप हो रही देश में उसको खत्म करना चाहते हैं। जो बहुजन एक बड़ा वर्ग जो जाग रहा है अपने हक अधिकारों के लिए, संवैधानिक व्यवस्थाओं में जो व्यवस्थाएं हैं उसके लिए, ये उसके खिलाफ काम करना चाहते हैं। इसलिए जागिए OBC एस टी एस सी समाज के सभी साथी। यह संयुक्त रूप से OBC महासभा, BHIM ARMY और जैस जो है संगठन है, हम सब लोग संयुक्त रूप से इस आंदोलन को करने जा रहे हैं। इसमें OBC महासभा के सभी लोग आएंगे, धर्मेंद्र कुशवाहा, पुष्पराज पटेल, इसमें वैभव सिंह मैं खुद जाऊंगा, इसमें चंद्रशेखर भाई आएंगे, इसमें जो हमारे जेएस की टीम है, चाहे उसमें महेंद्र कन्नौजिया हो, रामदेव काकोड़िया हो, आनंद राय, सभी लोगों को बुलाने का पूरा हमारा सब लोगों से बात हो रही है। सभी इस कार्यक्रम में पहुंचेंगे और अपनी एकता जो भाईचारा है उसको स्थापित करेंगे और उसको अरेस्ट करवाने का काम करेंगे और बेनकाब करने का काम करेंगे। धीरेन्द्र गर्ग जो एक एजेंडा जो चला रहे थे आर एस एस का, उसको हम लोग बेनकाब करने का काम करेंगे। जय भीम, जय OBC, जय संविधान, जय जवान, जय किसान, जय भारत।